अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को KNOWLEDGE 4 INDIAN. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Vesoret Capsule के बारे में। इस Vesoret Capsule के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है और क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए प्राइस से शुरुआत करते हैं तो ये जो है थ्री सिक्सटी सेवन रुपीज़ में जो है आपको पंद्रह सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल मिलती हैं। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब ये जो है micro labs वालों की है। अब इस Vesoret Capsule को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हो या फिर आप इसको ऑनलाइन भी गूगल पर सर्च करके देख सकते हो, मतलब ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। अब बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या-क्या है। तो देखिए इसमें है DHA जो कि रहेगा वन फिफ्टी एम जी में। इसके अलावा इसमें Lutein है जो कि रहेगा सेवन एम जी में। इसके अलावा Zeaxanthin है जो कि सेवन एम जी में रहेगा ये भी, और एल ग्लूटाथियोन है जो कि आपको मिलेगा फाइव एम जी में। तो ये इसके इंग्रेडिएंट थे जिससे ये जो है Vesoret Capsule बनाई गई है। अब हम बात करते हैं फ़ायदे के बारे में। तो ये जो मेडिसिन बनाई गई है आपकी मेनली जो है आँखों के लिए, आपके आँखों के लिए, आपकी आँखों की बीमारी के लिए बनाई गई है। अब ये जो मेडिसिन है या फिर कैप्सूल है आपके आँखों के हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छी है। एक प्रकार से मैं ये भी बोल सकता हूँ कि ये आपके आँखों का टॉनिक का काम करती है Vesoret Capsule. अब देखिए आपकी जो रेटिना होती है, रेटिना के हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छी है, उसको डैमेज होने से बचाती है। और देखिए एज के अकॉर्डिंग आपने देखा होगा कि विज़न प्रॉब्लम होती है, मतलब आँखों की रोशनी समय के अनुसार जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है तो आँखों की रोशनी कम होने लगती है। तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो। ये क्या करेगी, आपके टाइम को डिले कर देगी, मतलब जो आंखों की रोशनी की जो प्रॉब्लम है वो लंबे समय बाद होगी। देखिए प्रॉब्लम तो होगी विज़न की, ऐसा नहीं कि अगर आप ये कैप्सूल ले लोगे तो आपकी आंख कभी ख़राब नहीं होगी, लेकिन उसका समय बढ़ा देगी। अब इसके अलावा देखिए रेटिनोपैथी या फिर हम बोल सकते हैं कि डायबिटिक वालों के लिए भी काफ़ी अच्छी है। अब डायबिटिक वालों को होता क्या है कि आँखों में प्रॉब्लम जल्दी होने लगती है अगर हम कंपेयर करें दूसरे लोगों से, तो मतलब नॉन डायबिटिक से। अब डायबिटिक वाले इसको बिल्कुल ले सकते हैं अगर वो अपने आँखों की प्रॉब्लम से बचना चाहते हैं, या जैसे कि हम बोल सकते हैं विजन प्रॉब्लम, उनकी आंखों की रोशनी थोड़ी सी कम होने लगती है समय से पहले, किनकी, जिनको शुगर या डायबिटिक है। अब इसके अलावा कैटरेक्ट मोतियाबिंद में इसको ले सकते हैं, जिनको मोतियाबिंद की शिकायत है वो ले सकते हैं। कुछ हद तक उनकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकती है इससे अगर इसको लेते हैं तो। इसके अलावा बहुत ज़्यादा ड्राई आई आपकी होती है, बहुत ज़्यादा आपकी आंखें सूखी सूखी रूखी सी रहती हैं तो उसमें ले सकते हैं। या देखिए इसके अलावा जो स्क्रीन पर ज़्यादा काम करते हैं, मतलब लैपटॉप पे, डेस्कटॉप पे या मोबाइल पर ज़्यादा काम करते हैं, तो वो लोग भी इसको ले सकते हैं अगर आंखों को डैमेज होने से बचाना है तो।
तो आप देखिए इसके अलावा आई फोकसिंग प्रॉब्लम होती है कई लोगों में, देखा गया है, तो वो ले सकते हैं, उनके लिए फ़ायदेमंद होती है। आपके आई के जो सेल्स होते हैं उनके लिए फ़ायदेमंद होती है और इसकी प्रॉपर्टीज़ होती है एंटीऑक्सीडेंट, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब देखिए ये जो है ऑप्टिक नर्व या हम बोल सकते हैं जो ग्लूकोमा होता है उससे बचाती है। अभी जनरली जो ग्लूकोमा नाम की बीमारी होती है वो साठ साल मतलब साठ साल से ज़्यादा वालों को होती है, तो कई लोगों को कम एज में भी हो जाती है, तो उनसे बच सकते हैं अगर आप ये Vesoret Capsule लेते हो तो। तो इधर मैं बोलना चाहूँगा कि आपको आँखों से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, जैसे कि विजन प्रॉब्लम है, कैटरेक्ट है और जो भी छोटी मोटी आपको बीमारियां हैं तो वो उसमें ले सकते हो आँखों से संबंधित, उसमें आपको ही फ़ायदा करेगी और आपकी जो आँखों की रोशनी है उसको थोड़े लंबे समय तक जो है सही रखेगी। अब देखिए इधर डोज के बारे में हम बात करते हैं तो एक कैप्सूल आपको एक दिन में एक ही बार लेना होता है और इसको कुछ भी खाने के बाद लेना है, चाहे नाश्ता करो या खाना खाओ, और सिंपल पानी के साथ लेना होता है। अब मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है और जनरली बच्चों को इस टाइप की प्रॉब्लम आंखों की कम उम्र में नहीं होती है और प्रेगनेंसी में भी इसको नहीं लेना है। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो जनरली नोजे टाइप लग सकता है आपको या पेट खराब हो सकता है, ये ही इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं। हालांकि साइड इफेक्ट जो हैं हर किसी को नहीं होते हैं। अब देखिए कोई दूसरी मेडिसिन आप आँख से संबंधित ले रहे हैं तो उसके साथ इसको लेना है या नहीं, तो देखिए उसके लिए आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है, क्या प्रॉब्लम है आपको, तो वो आपको जो आँखों के डॉक्टर होते हैं वो सही तरीके से बताएंगे। आप कब तक लेना होता है तो डिपेंड करता है आप क्यों लेना चाहते हो, आपको क्या बीमारी है। आप हालांकि इसको एक से तीन महीने तक लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए, और लंबे समय तक लेना है तो डॉक्टर की सलाह से। तो देखिए रिजल्ट कब तक मिलेगा, फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा, तो देखिए डिपेंड करता है आप क्यों लेना चाहते हो, आपको क्या बीमारी है। अब इधर मैं बोलना चाहूँगा अगर आप केवल आपकी आई को हेल्दी रखने के लिए लेना चाहते हैं तो इसको बिल्कुल ले सकते हैं। तो उसमें करना क्या है कि आपको जैसे कि इसको आपने ले लिया पंद्रह दिन, अब उसके बाद कुछ दिन के लिए छोड़ दीजिए, ऐसा भी कर सकते हो, तो इससे हमारी आंखों की हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा। बाकी अगर आपको बीमारी है तो फिर उसमें तो कंटिन्यूसली थोड़ा सा लंबे समय तक लेना पड़ता है, उसके लिए आपको डॉक्टर से सलाह करना पड़ेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर अभी Vesoret Capsule लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है और ज़्यादा जंक फूड, ऑयली, मीठा ये सब ना खाएं, ये सब आपके हेल्थ के लिए बेकार होता है। आप हमेशा हेल्दी डाइट लें और हेल्दी लाइफस्टाइल को रखें। और आपका अगर देखिए मोटापा है, वज़न ज़्यादा, उसको कम करिए। और अगर आपको डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करिए। डायबिटीज़ बहुत बेकार होती है हमारी आँखों के लिए, हमारी आँखों की रोशनी को धीरे धीरे जो है कम करती है, कमज़ोर करती है। इसके अलावा आप एक्सरसाइज करें, वॉकिंग, रनिंग ये सब करें, थोड़ी सी फिजिकल एक्टिविटी बढ़ा दीजिए, तो ये हमारे हेल्थ के लिए, सभी चीज़ के लिए सही रहता है। तो इधर अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है कोई आँखों से रिलेटेड तो आप एक बार डॉक्टर से सलाह करें जो कि आँखों के डॉक्टर रहते हैं।
और जैसे कि आप स्क्रीन पर ज़्यादा समय बिताते हैं तो उसके लिए ब्लू कट ग्लासेस आते हैं, वो यूज़ करें तो काफ़ी हद तक आप बच सकते हो आँखों की प्रॉब्लम से। तो देखिए, एक एज के बाद आँखों की प्रॉब्लम होती तो समझ में आता है, मान लीजिए साठ साल के बाद या पचपन साल में, पचास साल के बाद भी चल जाता है, लेकिन जल्दी अगर आपको प्रॉब्लम होती है पैंतीस चालीस साल में तो काफ़ी दिक्कत वाली बात है। हमारी आई जो है इस समय हेल्दी रहना चाहिए कम उम्र में। तो मेरा वीडियो इधर ही ख़त्म होता है और इस टाइप से अगर आपको और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में KNOWLEDGE 4 indian.